हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में cube root फाइंड करेंगे 4096 4096 का घनमूल कितना होगा ये हम इस वीडियो में फाइंड करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हम prime factorization मेथड इस्तेमाल करेंगे। सो, पहले सबसे पहले हम यहाँ पे टू से डिवाइड करेंगे। टू टू ज़ा फोर, टू जीरो जीरो, टू फोर ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू वन ज़ा टू, टू जीरो जीरो, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू वन जा टू। अब यहाँ पर देखो होता क्या है कि cube root को फाइंड करने में, घनमूल निकालने में हम ट्रिपलेट्स लेते हैं, यानी कि तीन तीन नंबरों का समूह बनाते हैं एक ही टाइप के। तो यहाँ पर एक तीन नंबरों का समूह यहाँ पर बनेगा, एक यहाँ पर बनेगा, एक यहाँ पर बनेगा और एक यहाँ पर बनेगा। इस प्रकार से कितनी बार दो का दो तीन तीन बार आया है, एक दो तीन चार, है ना, फोर टाइम्स, चार बार जो है दो तीन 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 बार आया है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, cube root को हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, यहाँ पर थ्री लगा देते हैं, cube root of 4096, इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे बस। ध्यान देना, ये जो हमने बाहर निकाले हुए हैं तीन से एक, फिर तीन से एक, फिर तीन से एक, फिर तीन से एक, इन्हीं को हम आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो कितनी बार, two into two into two into two, one two three four बार आया है, तो one two three four times multiply कर लेंगे। तो ये आ जाएगा हमारे पास टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। तो इस प्रकार से जो हमारा cube root बनेगा फोर जीरो नाइन सिक्स का सिक्सटीन, चार शून्य नौ छह का घनमूल बनेगा सोलह। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट। अगर हमारी और वीडियोस को देखनी है तो आई के आइकन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर के आप देख सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाना, सब्सक्राइब तो कर ही लेना, दोस्तों को भी शेयर करना, ठीक है। अगर कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जाओ और लिख के मुझे बताओ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।